नमो नमो दर्शकों, रीति रिवाज vijeta चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि कॉटन से जो हम भगवान जी के लिए बत्तियाँ बनाते हैं, एक तो हम गोल बत्ती बनाते हैं और लंबी बत्ती बनाते हैं, दो तरीके की बत्तियाँ बनाते हैं हम। तो वो कैसे बनाते हैं वो मैं आपको बताने वाली हूँ। बहुत सारे लोग बाज़ार से खरीदते हैं, लेकिन हम उसे घर में बहुत आसानी से बना सकते हैं। उसके लिए हमें चाहिए रुई, कॉटन और थोड़ा सा दूध। दूध कोई भी हो सकता है, कच्चा दूध भी हो सकता है या फिर बॉईल किया हुआ भी, बस आप थोड़ा सा दूध ले लीजिए। अब आप, हमें बता रही हूँ कि गोल बत्ती कैसे बनाते हैं आपको। पहले थोड़ा सा अपनी जो उंगली है वो गीली कर लीजिए इससे, और फिर ऐसे एक साइड से बट बना दिया, फिर दूसरी साइड से रुई को थोड़ा सा खींचिए, फिर उसके ऊपर बट चढ़ा दीजिए। तो दोनों तरीके, दोनों साइड से बट चढ़ा दिया आपने। फिर उन दोनों चढ़े हुए बटों को, उन दोनों ही सिरों को आप इकट्ठा मिला के उनके ऊपर बटा चढ़ा दीजिए। और जो नीचे से जो जब उसको बिठाते हैं हम गोल बत्ती को, उसका थोड़ा सा उसको खींच के उसको थोड़ा सा उसको उसकी सेटिंग कर दीजिए, ताकि जब हम उसको बत्ती को लगाएं दिए में तो वो प्रॉपर अच्छे से बैठ सके। तो ये हमारी हो गई गोल बत्ती। तो इस तरीके से आप अपनी गोल गोल बत्ती बना सकते हो। अब बनाएंगे हम लंबी बत्ती। तो लंबी बत्ती के लिए हमने रुई ले ली है। रुई को थोड़ा सा पहले लंबे शेप में कर लीजिए खींच के ना, ताकि क्योंकि हमें बत्ती लंबी बनानी है। और फिर उसको हथेली पे रख के फिर वही दूध का ज़रा सा इसमें उंगली इस पे लगा के और फिर दोनों हथेलियों के बीच में आपको उसको जैसे हम रब करते हैं ना, इस तरीके से आपको रब करना है और वो बटा चढ़ाना है करके, बस फिर इसको ऐसे मल दीजिए तो उससे वो उसके ऊपर बट चढ़ जाएगा। तो इस तरीके से आपकी जो लंबी बत्ती है वो तैयार हो जाती है। तो दो तरीके की बत्ती हमने दोनों तैयार कर ली है, बिल्कुल इजी है, दो मिनट कुछ भी टाइम नहीं लगा हमें बनाने में। इस तरीके से आप अपनी बत्तियां बना सकते हैं, टीवी देखते समय बना सकते हैं, कुछ भी अगर आप जब भी आप खाली समय आपको मिलता है तब आप अपनी ये बत्तियां बना सकते हैं। सिर्फ ध्यान रखिए आपके जो हाथ हैं वो साफ़ सुथरे होने चाहिए, धुले हुए होने चाहिए, और आप बत्तियाँ बनाते समय कुछ खाएं पिए नहीं, क्योंकि भगवान का काम थोड़ा सुच्चा होता है। तो इस तरीके से आप अपनी बत्तियाँ तैयार कर सकते हैं और फिर अपना इकट्ठी बना के फिर उनको आप घी में, देसी घी में भिगो के रख लीजिए इकट्ठे डब्बी में बना के, ताकि आपको बार बार परेशान ना होना पड़े। और इस तरीके से आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ईजी, आसान है, तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। तो ऐसे ही मेरी वीडियोस को देखते रहिए दोस्तों। अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा, और ऐसे मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। नमो नमः दोस्तों।